इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ करी पत्ता के फ़ायदों के बारे में। करी पत्ता वज़न घटाने में मदद करता है। करी पत्तों में डाइक्लोरोमेथेन, इथाइल एसीटेट और महानिम्बिन जैसे खास तत्व पाए जाते हैं। इन तत्वों में वज़न को कम करने और ट्राइग्लिसराइड्स के स्तर को नियंत्रित करने की क्षमता पाई जाती है। करी पत्ता एनीमिया से राहत दिलाने में मददगार होता है क्योंकि करी पत्तों में एंटी एनीमिक गुण पाए जाते हैं। करी पत्तों में कैल्शियम, आयरन, जिंक और वेनेडियम जैसे खनिज पदार्थ पाए जाते हैं, जो एनीमिया से छुटकारा दिलाने के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इसके अलावा करी पत्तों में हाइपोग्लाइसीमिक यानी शुगर लेवल को कम करने वाले गुण पाए जाते हैं, इसलिए करी पत्तों का इस्तेमाल आपको डायबिटीज़ से बचाता है और जिनको डायबिटीज़ पहले से है उनमें डायबिटीज़ के नियंत्रण में सहायक होता है। करी पत्तों में टैनिन और कार्बेजोल एल्केलॉइड जैसे तत्व मौजूद होते हैं। इन तत्वों में हेपेटोप्रोटेक्टिव गुण पाए जाते हैं जो लीवर की कार्यक्षमता को बढ़ाने के साथ ही साथ लीवर इन्फेक्शन जैसे हेपेटाइटिस, लीवर सिरोसिस आदि के जोखिमों से लीवर को बचाते हैं। करी पत्ता में पाए जाने वाले कार्बेजोल एल्केलॉइड में डायरिया से बचाव करने की अद्भुत क्षमता पाई जाती है। चूहों पर किए गए एक शोध में इस बात का जिक्र मिलता है कि करी पत्ते का सेवन हृदय संबंधी रोगों से बचाव करने में सहायक हो सकता है। वहीं एक अन्य अध्ययन की माने तो हृदय संबंधी बीमारियों के इलाज के लिए करी पत्ते का उपयोग एक कारगर आयुर्वेदिक औषधि के रूप में लंबे समय से होता है। इसके अलावा कई अध्ययनों से यह भी पता चला है कि करी पत्ता कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करने का भी काम करता है, जो हार्ट हेल्थ को यानी कि दिल को मजबूत बनाए रखने के लिए बहुत ज़रूरी है। करी पत्ता के तेल में पाए जाने वाले कुछ खास पोषक तत्वों में एंटीबायोटिक और एंटी फंगल गुण भी पाए जाते हैं, जो आपके शरीर को बैक्टीरियल और फंगल इन्फेक्शन से बचाते हैं। इसके अलावा करी पत्ता में एंटी इन्फ्लामेटरी गुण यानी कि सूजन को कम करने वाले गुण भी पाए जाते हैं, जो सूजन संबंधी परेशानियों से कुछ हद तक राहत दिला सकते हैं। करी पत्ता मॉर्निंग सिकनेस में भी फायदेमंद होता है। शोध की माने तो गर्भावस्था में करी पत्ता का उपयोग उल्टी और मतली को ठीक करने में मददगार हो सकता है। करी पत्ते व नींबू के रस में चीनी मिलाकर सेवन करने से मॉर्निंग सिकनेस को दूर किया जा सकता है। करी पत्तों में विटामिन ए और इसेंशियल ऑयल पाए जाते हैं जो आंखों की रोशनी में सुधार कर सकते हैं। करी पत्ता शुष्क त्वचा में जान भरने के साथ त्वचा की रंगत में सुधार कर सकता है। करी पत्ता युक्त क्रीम सूर्य की हानिकारक किरणों से त्वचा को सुरक्षा प्रदान करती है। नियमित रूप से करी पत्ते का तेल त्वचा पर लगाने से मुहासों, पिंपल आदि से छुटकारा मिल सकता है। त्वचा के साथ बालों के लिए करी पत्ता का उपयोग फायदेमंद हो सकता है। एक शोध की माने तो ताजे करी पत्ता को नारियल के तेल में उबालकर स्काल्प यानी कि खोपड़ी पर लगाने से काले, घने और लंबे मोटे बाल मिलते हैं। चलिए अब इस बात पर चर्चा करते हैं कि करी पत्ता का उपयोग किस प्रकार आपको करना चाहिए जिससे आपको इसका अधिकतम बेनिफिट, अधिकतम लाभ मिल सके। करी पत्ता को आप भोजन पकाते वक्त मसालों के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। सब्जी, दाल, चावल, सांभर और तरह-तरह के व्यंजनों के साथ आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
करी पत्ता को आप नारियल की चटनी में मिलाकर भी इसका सेवन कर सकते हैं। खाने में अक्सर इसका इस्तेमाल फ्राई करके ही किया जा सकता है। करी पत्ते की पकौड़ी बनाकर भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। एक बार भोजन में करी पत्ता की आठ से दस पत्तियों का ही इस्तेमाल करना चाहिए। करी पत्तों का उपयोग आप जब बालों के लिए करें तो आप इसका पेस्ट बनाकर अपनी खोपड़ी पर हेयर पैक की तरह इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। नारियल के तेल के साथ करी पत्तों को गर्म करके भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। करी पत्तों को पानी में उबालकर उसे बाल धोने के लिए उपयोग में लाया जा सकता है। जब आप करी पत्तों का उपयोग त्वचा के लिए करें तो त्वचा का निखार बढ़ाने के लिए इसका पेस्ट उपयोग में लाया जा सकता है। इसे पानी के साथ उबालें और उस पानी को नहाने के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसा करने से त्वचा संबंधी विकारों से, त्वचा संबंधी रोगों से, इन्फेक्शन से छुटकारा पाया जा सकता है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको इसी तरह की स्वास्थ्य और मेडिसिन से संबंधित और जानकारियाँ चाहिए तो सब्सक्राइब करिए UG pharma guide चैनल को और बेल आइकॉन का बटन दबाना मत भूलिए। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।